किसी तापपुर में मेरे भाईया एपा घनिने आतंका मचाओ है किसी तापपुर में मेरे भाईया पा घनिने आतंका मचाओ है मेरे साथियों आए दिन लगातार सोशल मेडिया के माध्यम से जिला सीता पुर लखीम पुर बहराईच में जो बाग तेंदुआ चारों तरफ से हाहा कार मचा हुआ है आए दिन गाए बकरी बच्चे बहने भाईयों का जो है अकेले पाकर के सेर यानि बाग दबोचने का काम कर रहा है फेस्बुक के माध्यम से वाट्शेप के माध्यम से यूट्यूब के माध्यम से खबरे लगातार प्राप्त हो रही है पूरे छेत्र में कोहरा मचा है एक पिला की रहुसा में भाईया अभी जल्दी खबर प्राप्त होई की रहुसा छेत्र में एक ब्यक्ति को बागों ने अपना सिकार बनाया सांडा छेत्र में सक्रन छेत्र में लहर पोर तहसील छेत्र में कई बेटियां भाईयों को जो है बागों ने अपना सिकार बनाने का काम किया ए पिलाक रहुसा में भाईया लोगन को शिकारे बनाया है एचान गवाई लोगन ने एचान गवाई लोगन ने परिवारी में सदिमा भारी है खोकी क्या बताया जाए अब आदमी अपने धान बचावे की जान बचावे क्योंकि पागों के आदंग से लोगों ने अपने खेतों को जाना बंद कर दिया रात्री के बेला में कोई अपने घर से बाहर नहीं निकलता है जो लोग अपने घर के बाहर सोया करते थे वो लोग अपने कमरे में बंद हो जाते ये धानी बचावे या जानी बचावे ये बात समधी नहीं पाए है क्योंकि हमारे छेत्र में बात के डर के चक्कर में सैकड़ो विगा जमीन जो तहां लगे थे साड़ो ने खाली कर दिया काई पहले तो एक डर बेक्तियों के अंदर भाईयों के अंदर भारी जो है भरा था का साड़ो और गाईयों का लेकिन धान चले जाए तो कोई बात नहीं लेकिन जान चली गई तो तो सब कुछ खाली हो जाएगा ए सीतापुर में मेरे भाईया बाधन नेया तंक मचायो है और जो फारिष्ट वाले जो जंगल के जो रच्छक उन बागों को पकड़ने का प्रियास लगादार जारी है लेकिन वो बाग पकड़ने में नहीं आ रहे हैं आया दिन लगातार कोई ना कोई बच्चे का बकरी का किसी ना किसी का सिकार बना लेता है एडर हर एक माँ हर एक बहन हर एक भाई के अंदर में चल रहा है एक घारी में रहो मेरे भाईया एक घारी में रहो मेरे भाईया एक मानो बाद मेरे भाई एक हेत निकाजो काम करो एती नहीं में सब कर लेना